नमस्ते दोस्तों, मैं तुषार जैन। आज का टॉपिक है Allied Trade Tools. आज हम Allied Trade Tools के बारे में सीखने वाले हैं। Allied Trade Tools जो होता है ये फिटर ट्रेड टूल्स से रिलेटेड होता है। तो आइए सबसे पहले फिटर ट्रेड का इंट्रोडक्शन लेते हैं। फिटर जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है, एफ जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है फाउंडेशन, आई होता है industrial, T for training, T E for technology और आर फॉर रिसोर्सेज। तो fitter stands for foundation of industrial training and technology resources. तो यह फिटर ट्रेड कहाँ पे यूज आता है? तो फिटर ट्रेड जो होता है जहाँ पे मैकेनिकल वर्क्स किए जाते हैं इस जगह पे फिटर का यूज होता है, जैसे auto industries, aircraft industries, manufacturing industries और माइनिंग इंडस्ट्रीज। इस जगह पे फिटिंग जॉब्स, फैब्रिकेटिंग जॉब और असेंबलिंग स्ट्रक्चरल कंपोनेंट जॉब्स होते हैं, उस जगह पे फिटर यूज में लाया जाता है। और साथ ही साथ जहाँ पे रिपेयर और सर्विस से रिलेटेड जॉब्स होते हैं उस जगह पे भी फिटर ट्रेड का यूज होता है। तो आइए फिटर ट्रेड टूल्स में के टूल्स की जानकारी लेते हैं। तो फिटर ट्रेड टूल्स में सबसे ज्यादा इस्तेमाल में लाया जाने वाला जो टूल्स होता है वो होता है फाइल्स। तो फाइल्स का काम होता है सरफेस पे फाइलिंग करना। तो फाइलिंग करके a file is a tools use to remove a fine amount of material from workpiece. जो वर्कपीस होता है इसके सरफेस पे फाइलिंग करके उसका मटेरियल निकाला जा, जाने के लिए फाइल का इस्तेमाल किया जाता है। तो फाइल जो होती है ये हाई कार्बन स्टील से बनाई जाती है। तो स्पेसिफिकेशन डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो फाइल्स होते हैं वो उसके स्पेसिफिकेशन पे, पे डिपेंड्स करते हैं, जैसे कि लेंथ, ग्रेड, टीथ पैटर्न और शेप्स। तो सबसे पहले लेंथ के हिसाब से, तो लेंथ जो होती है फाइल की, उस लेंथ के हिसाब से उसकी साइज बताई जाती है, जैसे कि फाइल 100 एम एम है, 150 एम एम है, 200 एम एम है, 250 एम एम है और 300 एम एम है। जो लेंथ गिनी जाती है वह या टंग की जो बॉर्डर है यहाँ से लेकर एज तक के इसमें का जो बीच का डिस्टेंस है यह इसके हिसाब से लेंथ स्पेसिफाइड की जाती है, जैसे कि 100 एम एम से लेकर 300 एम एम। ग्रेड के हिसाब से फाइल्स के अलग-अलग प्रकार पड़ते हैं, जैसे कि rough, bastard, second cut, smooth, dead smooth, ऐसे पांच प्रकार पड़ते हैं।
टीथ पैटर्न के हिसाब से इसके दो प्रकार के फिर प्रकार पड़ते हैं, जैसे कि सिंगल कट और डबल कट। तो सारे जो ग्रेड के हिसाब से प्रकार पड़े उसमें जो सिंगल कट है तो उसे हम सिंगल कट फाइल्स कहते हैं, और अगर वो कट साइज अगर दो साइड से है तो हम उसे डबल कट फाइल कहते हैं। इस तरीके से टीथ पैटर्न के हिसाब से सिंगल कट और डबल कट स्पेसिफिकेशंस होते हैं। अगला स्पेसिफिकेशन है शेप्स। शेप्स के हिसाब से जैसे हमें फाइल्स का इस्तेमाल करना है उस तरीके से डिफरेंट शेप्स की फाइल्स हम इस्तेमाल में लाते हैं। जैसे कि पहला शेप है फ्लैट फाइल। तो यह फ्लैट फाइल दोनों भी तरफ से इसकी जो दो साइड्स होती है फाइलिंग की वह फ्लैट होती है, तो इसे हम फ्लैट फाइल कहते हैं। उस तरीके से यह राउंड फाइल, इसका शेप होता है राउंडेड होता है, इसलिए हम इसे राउंड फाइल कहते हैं। जो जॉब्स के बीच का जो पार्ट है अगर वो राउंडेड पार्ट पे फाइलिंग करना है तो राउंड फाइल का इस्तेमाल किया जाता है। और राउंड फाइल और फ्लैट फाइल के बीच में एक फाइल आती है हाफ राउंड फाइल, जिसका वन साइड जो होता है वो फ्लैट होता है और सेकंड साइड जो होता है ऐसा राउंडेड होता है, इसीलिए हम इसको हाफ राउंड फाइल कहते हैं। हाफ राउंड सरफेस अगर कट करा हुआ है और उस सरफेस पे हमें फाइलिंग करना है जॉब में, तो हम हाफ राउंड फाइल का इस्तेमाल करते हैं। स्क्वायर फाइल, स्क्वायर फाइल जो होती है, जो शेप होता है इसका स्क्वायर होता है। अगर जॉब के बीच का जो पार्ट है या जो वो स्क्वायर में है और उसे हमें फाइलिंग करना है तो स्क्वायर फाइल का इस्तेमाल किया जाता है। और लास्ट शेप होता है वह होता है ट्रायंगल, ट्रायंगुलर फाइल। जो सरफेस पे अगर ट्रायंगुलर कट है और उस जगह पे हमें फाइलिंग करना है ट्रायंगल्स में, तो हम ट्रायंगुलर फाइल का इस्तेमाल करते हैं। इस तरीके से शेप्स के हिसाब से फाइव टाइप्स ऑफ फाइल के प्रकार पड़ते हैं। अब अगला जो टूल्स है वो होता है हैमर। आपने आपके घरों के अंदर कील ठोकने के लिए, लकड़ों पे या भीत पे कील ठोकने के लिए इसका इस्तेमाल तो जरूर किया होगा। हैमर जो है फिटर या अलाइड ट्रेड्स में भी इसका काफी इस्तेमाल किया जाता है। Job like punching, bending, chipping, forging, riveting and planing. तो जैसे जॉब होते हैं उस तरीके से डिफरेंट टाइप्स ऑफ हैमर हम इस्तेमाल करते हैं। तो हैमर जो होता है वह हाई कार्बन स्टील से बना हुआ होता है। तो types of hammer, ball peen hammer, cross peen hammer और स्ट्रेट हैमर, ऐसे तीन प्रकार के हैमर हम अलाइड ट्रेड में इस्तेमाल में लाते हैं। तो जो शेप होता है इसका हेड का, वह गोल जो होता है उसी के हिसाब से इसके टाइप्स स्पेसिफाइड किए जाते हैं। जैसे यहाँ पे यह शेप जो होता है राउंडेड बॉल के जैसा होता है तो हम इसे बॉल पेन हैमर कहते हैं। उस तरीके से अगर इसका जो हेड है वह क्रॉस है तो उसे हम क्रॉस पेन हैमर कहते हैं, या इस तरीके से स्ट्रेट पिन है तो हम उसे स्ट्रेट पिन हैमर कहते हैं। तो अब चलते हैं अगला पार्ट, चीजल। चीजल के दो प्रकार होते हैं, एक हॉट चीजल और एक होता है कोल्ड चीजल। तो फिटर ट्रेड या शीट मेटल ट्रेड्स में जो चीजल इस्तेमाल में लाई जाती है वो होती है कोल्ड चीजल। कोल्ड चीजल जो होती है टेम्पर्ड स्टील मटेरियल से बनाई जाती है। तो कुछ इस तरीके से चीजल दिखाई देती है। इसके जो पार्ट्स होते हैं, पार्ट्स ऑफ चीजल जो होते हैं, हेड, स्टॉक, कटिंग एंगल और कटिंग एज, इसके डिफरेंट पार्ट्स होते हैं। तो टाइप्स ऑफ चीजल में फोर टाइप्स की चीजल होती है। पहला टाइप है उसका डायमंड कट चीजल। तो diamond cut chisel square corner या ट्रायंगुलर कॉर्नर है उस जगह को क्लीन करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। इसका जो शेप होता है कटिंग एज का कुछ इस तरीके से होता है, इसलिए हम डायमंड के जैसा होता है, इसलिए हम इसे डायमंड कट चीजल कहते हैं। अगला टाइप है चीजल का, वो होता है फ्लैट चीजल। तो जो फ्लैट चीजल होती है ऑप्टिंग अ फ्लैट सरफेस और मेटल पे चिपिंग करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है, और साथ ही साथ वायर्स को कट करना या थिन शीट को कट करना या राउंडेड रॉड्स जो होते हैं, बार्स होते हैं, उसे कट करने के लिए फ्लैट चीजल का इस्तेमाल किया जाता है। कुछ फ्लैट चीजल इस तरीके से दिखाई देती है, इसका कटिंग एज इस तरीके से फ्लैट होता है। यहाँ पे हमने एक जॉब पे फ्लैट सरफेस पे एक सिंपली जॉब दर्शाया है, जो कि फ्लैट चीजल का इस्तेमाल इस तरीके से फ्लैट सरफेस पे किया जाता है। अगला जो टाइप है वो है cross cut chisel. Cross cut chisel, इसका जो एज कॉर्नर होता है ये क्रॉस होता है, इसलिए हम इसको कॉट कट चीजल या दूसरा नाम है कैप चीजल भी कहते हैं। यह to cut a slots in a and channels, slots और चैनल्स को कट करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है, जिससे यह चैनल नजर आ रहा है, इसे कट करने के लिए हम क्रॉस कट चीजल का इस्तेमाल करते हैं। अगला टाइप है हाफ राउंड कट चीजल। तो हाफ राउंड कट चीजल का एक वन साइड होता है हाफ राउंड होता है, इसीलिए हम इसको हाफ राउंड कट चीजल कहते हैं। तो हाफ राउंड कट चीजल जो होता है for making an oil grooves in a bearing के अंदर के ऑयल ग्रूज बनाने के लिए और for cutting a slides and corner को कट करने के लिए हाफ राउंड कट चीजल का इस्तेमाल किया जाता है। इस जॉब के ऊपर हमने हाफ राउंड जो चीजल है उसका काम दर्शाया है। अगला जो टूल्स है वह हैक्सॉ होता है। हैक्सॉ का इस्तेमाल मेटल्स, रॉड्स, पाइप्स, प्लेट्स और शीट्स को कट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो हैक्सॉ की जो ब्लेड होती है उसके कॉस्ट के हिसाब से उसमें मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है। जैसे लो कॉस्ट है तो टंगस्टन स्टील या कार्बन स्टील की ब्लेड सभी होती है, और अगर हाई कॉस्ट की ब्लेड है तो जो होती है वो हाई स्पीड स्टील की बनाई जाती है। तो हैक्सॉ के ब्लेड के दो प्रकार पड़ते हैं। तो पहला प्रकार होता है वह होता है फिक्स हैक्सॉ और दूसरा प्रकार है एडजस्टेबल हैक्सॉ। जो फिक्स हैक्सॉ होती है इसके अंदर जो ब्लेड इस्तेमाल में लाई जाती है वो फिक्स साइज की होती है, डिफरेंट साइज के ब्लेड इसमें इस्तेमाल में लाई जाती नहीं। जबकि एडजस्टेबल फ्रेम में एडजस्टमेंट की व्यवस्था होने के कारण यह जो डिफरेंट साइज की ब्लेड इसमें इस्तेमाल में लाई जा सकती है। तो हैक्सॉ ब्लेड के ऐसे दो प्रकार पड़ते हैं। अगला टूल्स है स्टील रूल्स। आपने आपके आज के तारीख में जो आपके ड्राइंग्स निकालने के लिए जो स्केल का इस्तेमाल ज़्यादा करके आप लोग सभी जन स्टील रूल का ही इस्तेमाल करने लगे, क्योंकि इसकी लाइफ अच्छी होती है। प्लास्टिक स्केल्स जो होती थी उसकी लाइफ कम होती थी, तो इसलिए आपने खुद ही सभी के बच्चों के पास में यह स्टील अवेलेबल है स्टील रूल। तो इसका जो फ्लाइट ट्रेल्स के अंदर इस्तेमाल में किया जाता है, डिस्टेंस मार्किंग करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। यह डेढ़ सौ एम एम, तीन सौ एम एम और छः सौ एम एम के साइज में अवेलेबल होती है और यह स्टील स्टेनलेस स्टील की बनाई जाती है और इस तरीके से दिख, दिखती है। तो इसमें नीचे की जो रूलर पे जो दिख रहा है यह इंचेस में डिनोटेट किया है और ऊपर में जो डिनोट किया है मार्किंग यह सेंटीमीटर में दर्शाया है। अगला पार्ट है ट्राई स्क्वायर। ट्राई स्क्वायर जो होता है एक स्क्वायर बनाने के लिए इस्तेमाल में राइट एंगल गिन के इस्तेमाल में लाया जाता है। तो यह जो होता है इसके दो an instrument consisting of two straight edge fix at right angle, दो एज एक राइट एंगल में फिक्स किए जाते हैं to each other use for laying right angle. तो स्क्वायर अगर किसी जॉब का स्क्वायर अगर अपने को बनाने का है तो ट्राई स्क्वायर का इस्तेमाल किया जाता है 90 डिग्री एंगल गिनने के लिए। ट्राई स्क्वायर जो होता है यह स्टील का बनाया जाता है। Thanking you, have a nice day.